बड़ा सवाल है चांद पर कैसे बसेगी इंसानों की बस देगा? चांद पर बसे शहर का नजारा कैसा देखेगा? क्या चांद की जमीन पर भी धर्ती जैसे फसल लहराएगी? क्या चांद की धर्ती पर खेती मुम्किन है? विज्ञान कहता है कि चांद पर अभी इंसानों के रहने लायक वाता वरण नहीं है लेकिन नासा का कहना है कि आने वाले वक्त में चंद्रमा की धर्ती को रहने लायक बनाया जा सकता है लेकिन दावे के मुताबिर चांद पर बसने वाली बस्ती नहीं होगी सस्ती अंतरक्ष में चंद्रमा धर्ती का सबसे करीबी पडोसी पिंद है पिछले 6 दश्कों में इंसानों ने 100 से भी अधिक मून मिशन को अंजाम दिया है सभी मिशन को काम्याभी नहीं मिली लेकिन इन मिशन में चंद को सबसे जादा खुजा जाने वाला स्थान बना दिया और अब चंद्रमा पर जीवन की संभावनाओं की तलाश हो रही है अभी तक चंद्रमा से जुड़ी कई हैरान कर देने वाली जानकारियां सामने आई है दावा किया जाता है कि चंद्रमा की मिट्डी में कई तरके खनीच है चांद की सदर पर पानी होने के भी सबूत मिल चुके है वैग्यानिकों का मानना है कि चांद पर जीवन के सबूत भी मिल सकते है संभावना जताई जा रही है कि भविश्य में चंद्रमा पर मानोबस्ती वसाने का सपना पूरा हो सकता है लेकिन ये काम इतना भी आसान नहीं है चंद्रमा पर इंसान के कदम भले ही साल 1970 में पढ़ गए हूँ लेकिन कड़वी सचाई ये भी है कि 1972 की बाद से किसी भी अंतरिक शियात्री ने चांद पर कदम नहीं रखा जब से इंसान ने चांद पर कदम रखा है तभी से वहां इंसानी वस्ती बसाने की चर्चा चल रही है 1972 से अभी तक 51 सालों में कई मून मिशन भीजे गए और उससे जो जानकारी हसिल हुई उसके बाद से अब चांद पर मानो बस्ती का सपना जल्ड आसान हो सकता है लेकिन ये बहुत अधिक खर्चीला भी हो सकता है क्योंकि अगर चंग्रमा पर कॉलोनी शुरू करने के लिए धर्दी से सामान भेजने होंगे तो ये काफी मेंगा साबित होगा एक अनुवान के मताबिक सिर्फ सौ लोगों के लिए चांद पर जरूरी सामान भेजने के लिए करीब सवाल लाख करोड रोपे का खर्चाएगा ऐसे में अगर चांद पर इंसान को रहने लाइक बस्ती वसानी है तो सबसे पहले रोपी, कपड़ा और मकान जैसे बुनियादी जरूर्तों को पूरा करना होगा जिसमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए पान, पेट भरने के लिए खाना, हवा के दबाव से लैस रहने लाइक जगन और रोशनी के लिए विजली जरूरी होगी दावा है कि इनमें से ज्यादा तर जरूरतों को चांद से ही पूरा किया जा सकता है चंद्रियान वन की मदद से चांद पर पानी होने की पुष्टी हो चुकी है पानी की खोज के बाद इस रो अब चांद पर जमी बर्फ का विशलेशन करने में जोटा है चांद की सेता की बनावट को समझने में लगा है नासा के मताबिक चांद के दक्षणी धूरू पर बर्फ है बर्फ के साथ साथ वहां दूसरे प्राकृतिक संसाधन भी हो सकते है साल 1998 में नासा ने मून विशन के तहट की बताया था कि दक्षणी धूरू पर हाइड्रोजन है नासा का दावा है कि अधिक मात्रा में हाइड्रोजन होने की वज़े से वहां बर्फ होने की संभावना है इसके अलावा चांद के दक्षणी धूरू पर बड़े पढ़े पहाड और कई गट्टे हैं ज्यादा तर गट्टे ऐसे हैं जहां अर्बों साल से अंधेरा है अमेरिका के नासा के मुताबिक घुप अंधेरे के बीच यहां बर्फ का जमाव हो सकता है अंदाजा ये भी है कि चांद के दक्षणी धूरू पर अर्बों सालों से पागी बर्फ के रूप में जमा हो सकता है अगर चंद्रयान 3 कालेंडर और रोर चांद पर बर्फ की मौझूदगी की पुष्टी कर देते हैं तो वहां मानोबस्ती बसाने की संभावना और बढ़ जाएगी हलाकि इससे पहले भी चंद्रमा की सदर पर पानी होने के संकेत मिले थे चांद के चाया में रहने वाले हिस्से में पानी के होने के संकेत मिल चुके हैं वैज्यानिकों को चांद के उस हिस्से में पानी होने के साक्ष भी मिले हैं जहां सूर्य का सीधा प्रकाश पड़ता है। ऐसे में अगर चंद्रयान 3 चांद के दक्षनी धूपत बर्याप्त बर्फ होने की पुश्की कर देता है। तो चांद की सेदर पर मौझूद बर्फीले पानी से इंसानों की बस्ती और चंद्रमा पर अर्थ व्योस्ता के लिए आदहार को दयार करने में मददगार साबित हो सकती है। आई रसायन विज्ञान की भाशा में समझ लेते हैं कि ये कैसे मुम्किन हो सकता है। रसायन विज्ञान में बर्फीले पानी का रासायनिक सूत्र होता है H2O. पानी एक एक अडू में हाइड्रोजन और ओक्सीजन दो एक के अनुपात में मौझूद होता है। यानि पानी के एक अडू को हाइड्रोजन और ओक्सीजन में तोड़ा जा सकता है। H2O equals H2 plus O2. यानि पानी की मौझूदगी में चान पर सांस लेने के लिए उक्सीजन बनाना आसान है. वहीं पानी से हाइड्रोजन और उक्सीजन को अलग करके इंधन के तौर पर इस्तेमाल कर सकेंगे. साथ ही साथ पानी से चान पर बिजली भी तयार की जा सकती है. क्योंकि चान पर इंसानों की वस्ती को लेकर रिसर्च कर रहे वैग्यानिकों को तब बड़ी कामियावी मिली थी जब चान की मिट्टी में पौधे उगाये गए. अपोलो 11 मिशन के दौराद करीब 22 किलो सामान चंद्रमा से लाया गया था. इसमें तक्रीबन 50 चान के चटानों के तुपडे और चान की मिट्टी शामिल थी. शोद करताओं को इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि चान की धूल भरी मिट्टी में कुछ उगभी सकता है या नहीं. उन्होंने इसे एक प्रयोग के तौर पर लिया कि अगर अगली पीडी में कोई चान पर जाता है तो वहाँ पर कुछ उगा सकता है. जो नतीजे सामने आए उसने वैज्ञानिकों को चौका दिया. ऐसे में अगर चान के दक्षणी धूरूपर परयाप्त मात्रा में पानी नहीं मिलता तो चान पर बस्ती बसाने का सपना अधर में लटक सकता है. यानि चान पर सस्ती बस्ती बसाने में चंडरयान ख्री बहुत बड़ा रोल ने भाने बाला है. जिसकी शुरवात चंडरमा के दक्षणी धूरूपर भारत के धमा के दार दस्तक के साथ हो चुकी है.